नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके लिए रेगुलर बेसिस पर लीगल टॉपिक्स के वीडियो पोस्ट किए जाते हैं, इसलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोज के अपडेट्स आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिविल लॉ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइप के केस के बारे में, और वो है Declaration Suit. जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि जब हमें अपने किसी अधिकार या स्टेटस को डिक्लेयर करवाना होता है तो हमें कोर्ट में Declaration Suit पेश करना पड़ता है। डिक्लेरेशन की डिक्री के बारे में बताया गया है Specific Relief Act की सेक्शन 34 और 35 में। हम इन सेक्शंस पर बात करने के पहले इजी लैंग्वेज में समझते हैं कि Declaration Suit या डिक्लेरेशन की डिक्री की ज़रूरत क्यों पड़ती है। जब आपका कोई सिविल राइट है लेकिन आपके पास उसको साबित करने के लिए पर्याप्त डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, और ऐसी स्थिति में अगर कोई व्यक्ति आपके उस सिविल राइट को मानने से मना करता है तो आपको सिविल कोर्ट में दावा पेश करके उस राइट का होना डिक्लेयर करवाने के लिए डिक्री लेनी होगी ताकि आपके पास उस आपके उस अधिकार को माना जा सके। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि किसी मंदिर में कोई पीढ़ीगत पुजारी परिवार है और मुख्य पुरोहित की डेथ के बाद उसके वंशज पीढ़ी दर पीढ़ी पूजा करते आ रहे हैं। अब अचानक से कोई व्यक्ति आकर उनके अधिकार को चैलेंज करता है, यानी मानने से मना करता है, तो पुजारी परिवार के सदस्य पूजा करने के अपने अधिकार का डिक्लेरेशन कोर्ट से करवाने के लिए Declaration Suit पेश कर सकते हैं। इसी टाइप से मान लीजिए किसी व्यक्ति ने कोई गोदनामा, सेल डीड या कोई डॉक्यूमेंट धोखे से अपने फेवर में रजिस्टर्ड करवा लिया, जबकि उस डॉक्यूमेंट को एग्जीक्यूट करने वाले व्यक्ति की स्वतंत्र सहमति नहीं थी या फिर वो उस डॉक्यूमेंट को एग्जीक्यूट करने के लिए कैपेबल ही नहीं था, तो ऐसे डॉक्यूमेंट को वॉइड डिक्लेयर करवाने के लिए या कैंसिल करवाने के लिए भी सिविल कोर्ट में केस फाइल किया जा सकता है। एक और उदाहरण को लें तो मान लीजिए कि आपकी डेट ऑफ बर्थ अलग-अलग डॉक्यूमेंट में अलग-अलग है, इस कारण से आपको परेशानी होती है, लेकिन डेट ऑफ बर्थ के बारे में कोई कंक्लूसिव डॉक्यूमेंट नहीं होने के कारण से आपकी सही डेट ऑफ बर्थ सारे डॉक्यूमेंट में एक जैसी नहीं हो पा रही, तो आप किसी एक डेट को अपनी डेट ऑफ बर्थ डिक्लेयर करवाने के लिए भी सिविल कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। कुछ टाइम पहले आपने एक केस सुना होगा कि कोई व्यक्ति खुद को एक फेमस नेता का बेटा होना बता रहा था और इसके डिक्लेरेशन के लिए कोर्ट में दावा पेश किया गया था।
जी हाँ, डिक्लेरेशन आप किसी भी अधिकार या स्थिति के बारे में कोर्ट से मांग सकते हैं, बस आपको अपना पक्ष कोर्ट के सामने प्रूव करना जरूरी होता है। अब हम बात करते हैं कि Specific Relief Act की सेक्शन 34 में प्रोविजन क्या है। सेक्शन 34 के अनुसार अगर कोई व्यक्ति किसी लीगल स्टेटस का या किसी प्रॉपर्टी के बारे में किसी राइट का हकदार है और यदि कोई व्यक्ति ऐसे लीगल स्टेटस या राइट को मानने से मना करता हो तो जिस व्यक्ति का ऐसा लीगल स्टेटस या प्रॉपर्टी राइट है वो कोर्ट में केस फाइल कर सकेगा और कोर्ट को यदि उचित लगे तो कोर्ट ऐसे लीगल राइट या प्रॉपर्टी राइट के बारे में डिक्लेरेशन की डिक्री जारी कर सकेगा। सेक्शन में आगे ये भी बताया गया है कि अगर ऐसे डिक्लेरेशन के अलावा भी वादी का कोई और क्लेम बनता है लेकिन वो ऐसे क्लेम के लिए रिलीफ नहीं मांगता तो कोर्ट डिक्लेरेशन की डिक्री जारी करने से भी मना कर सकता है। सेक्शन की लैंग्वेज को देखें तो कोर्ट से डिक्लेरेशन की डिक्री लेने के लिए कुछ ज़रूरी बातें निकलकर सामने आती हैं। उनमें से सबसे पहली तो ये है कि जो व्यक्ति केस लाता है उसका कोई लीगल स्टेटस या किसी प्रॉपर्टी में कोई राइट होना ज़रूरी है। बिना किसी हक या स्टेटस के डिक्लेरेशन नहीं करवाया जा सकता। दूसरी बात ये ज़रूरी है कि केस लाने वाले उस व्यक्ति के ऐसे लीगल स्टेटस या अधिकार को मानने से कोई दूसरी पार्टी मना कर रही है या दूसरी पार्टी उसे मानने से मना कर सकती है। इसके बाद जो व्यक्ति ऐसे लीगल स्टेटस या संपत्ति में अधिकार के डिक्लेरेशन का केस लाता है उसको ही कोर्ट में पर्याप्त एविडेंस पेश करते हुए ये प्रूव करना पड़ता है कि उसका कोई ऐसा अधिकार या स्टेटस मौजूद है। अगर वो अपने ऐसे किसी अधिकार या स्टेटस को प्रूव नहीं कर पाता तो डिक्लेरेशन की डिक्री नहीं मिलती। और चौथी ज़रूरी बात यह है कि अगर डिक्लेरेशन के साथ साथ कोई और रिलीफ भी बनती है तो सारी रिलीफ के लिए एक साथ दावा पेश करना पड़ता है। मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी प्रॉपर्टी पर अपना अधिकार होने का दावा करता है जिसका पोजीशन भी उसके पास नहीं है, तो रिलीफ में उसको डिक्लेरेशन और पोजीशन दोनों क्लेम करने होंगे। ऐसी स्थिति में अगर केवल डिक्लेरेशन की रिलीफ के लिए केस फाइल किया गया है तो कोर्ट के द्वारा डिक्री जारी नहीं की जाएगी। एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि डिक्लेरेशन का दावा लाने के समय ऐसी कोई स्पेसिफिक पार्टी होनी ज़रूरी है जो केस लाने वाले व्यक्ति के अधिकार या लीगल स्टेटस को मानने से मना करे। आप इंडिविजुअल पार्टी के बिना केवल सर्वसाधारण यानी जनरल पब्लिक के खिलाफ डिक्लेरेशन की रिलीफ क्लेम नहीं कर सकते। उदाहरण के लिए बात करें कि यदि कोई व्यक्ति सात साल या उससे ज़्यादा टाइम से गायब है और उसको उससे जानने वाले लोगों में से किसी ने भी देखा भी नहीं है तो ये प्रेज्यूम किया जाता है कि वो मर चुका है, लेकिन केवल गुमशुदा की एफआईआर होने के आधार पर उसका डेथ सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जा सकता।
बल्कि पहले सिविल कोर्ट से उसकी डेथ डिक्लेयर करवानी पड़ती है। ऐसे में कई वकील साथी केवल सर्वसाधारण को पार्टी बनाते हुए केस फाइल कर देते हैं, लेकिन यह टेक्निकली गलत है, क्योंकि डेथ डिक्लेयर करने के दावे में भी पहले डेथ सर्टिफिकेट जारी करने वाली अथॉरिटी को नोटिस देना चाहिए और उसके बाद उस अथॉरिटी को पार्टी बनाते हुए डेथ डिक्लेयर करवाने का दावा पेश करना चाहिए। दोस्तों, इस दावे की एक और ख़ास बात यह है कि डिक्लेरेशन कोर्ट के डिस्क्रिप्शन पर छोड़ा गया है, यानी कि यदि कोर्ट आपके किसी लीगल स्टेटस या प्रॉपर्टी राइट के क्लेम के बारे में पर्याप्त रूप से सेटिस्फाई होगी तो ही डिक्लेरेशन की डिक्री जारी की जाएगी, नहीं तो कोर्ट मना भी कर सकती है। इसके बाद सेक्शन 35 में बताया गया है कि अगर इस प्रकार के केस में कोई डिक्लेरेशन कोर्ट ने जारी की है, यानी डिक्लेरेशन की डिक्री जारी की गई है, तो वो डिक्लेरेशन केवल उन लोगों के खिलाफ मान्य होगी जिनको केस में पार्टीज बनाया गया था। हाँ, केस में जो लोग पार्टी थे उनके उत्तराधिकारी या उनके स्थान पर काम करने वाले लोग भी उस केस में पार्टी माने जाएंगे। इसके लिए मान लीजिए ए ने बी के खिलाफ किसी प्रॉपर्टी राइट के लिए डिक्लेरेशन के लिए केस किया और उसमें डिक्लेरेशन की डिक्री कोर्ट ने जारी कर दी, तो बी का पुत्र सी ये नहीं कह सकता कि डिक्री तो बी के खिलाफ जारी की गई थी, इसलिए उसे वो उस डिक्लेरेशन से बाउंड नहीं है। इस तरह से Specific Relief Act की सेक्शन 34 और 35 में जो डिक्लेरेशन के लिए प्रोविज़न किया गया है उसका स्कोप बहुत बड़ा है और किसी भी लीगल स्टेटस या प्रॉपर्टी राइट के लिए सेक्शन 34 में केस फाइल किया जा सकता है। दोस्तों, उम्मीद है डिक्लेरेशन की डिक्री के कॉन्सेप्ट को आप समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हैं या आप अपने किसी मैटर पर मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाई दे रहे नंबरों पर हमारी टीम से कांटेक्ट करके मुझसे बात करने के लिए कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।